हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरे YouTube channel study point eighty one में आपका स्वागत है। हम आज की इस वीडियो में जनसंख्या का एक प्रमुख सिद्धांत, जनांकिकीय संक्रमण सिद्धांत के बारे में जानेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम कुछ बेसिक बातों को जान लेते हैं। मुख्य रूप से जनसंख्या से संबंधित चार सिद्धांत दिए गए हैं, जिसमें से फर्स्ट है माल्थस का जनसंख्या सिद्धांत, सेकंड अनुकूलतम जनसंख्या का सिद्धांत, थर्ड जनांकिकीय संक्रमण का सिद्धांत, फोर्थ मार्क्स का जनसंख्या सिद्धांत। अब हम लोग आज के अपने टॉपिक जनांकिकीय संक्रमण सिद्धांत की ओर चलते हैं। जनांकिकीय संक्रमण का सिद्धांत जनसंख्या का एक प्रमुख सिद्धांत है। इस सिद्धांत को उन्नीस सौ उनतीस में डब्ल्यू एम थॉम्सन ने दिया था, परंतु इस सिद्धांत की व्यवस्थित एवं वैज्ञानिक व्याख्या करने का श्रेय फ्रैंक डब्ल्यू नोटेस्टिन को जाता है। इसलिए नोटेस्टिन को जनांकिकीय संक्रमण सिद्धांत का जनक कहा जाता है। बाद में इस सिद्धांत को C P Bleeker, Huber, Toronto, Clark, Haggett आदि अर्थशास्त्रियों ने समर्थन किया। जनांकिकीय संक्रमण का सिद्धांत हमें बताता है कि जब कोई देश विकास के राह पर अग्रसर होता है तो विकास के साथ साथ जनसंख्या वृद्धि की दर में भी परिवर्तन होता है। जब कोई राष्ट्र या समाज एक असभ्य राष्ट्र या असभ्य समाज से विकास के राह पर अग्रसर होकर एक सभ्य राष्ट्र या समाज बनता है या एक रूढ़िवादी परंपरा को तोड़ते हुए विकास के राह पर चलते हुए आधुनिक समाज या राष्ट्र में परिवर्तित होता है तो विकास के क्रम में जनसंख्या वृद्धि की दर में भी परिवर्तन होता है। थॉम्सन और नोटेस्टिन ने यूरोप, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका में जन्म दर और मृत्यु दर की प्रवृत्ति का गहन अध्ययन किया और अपने निष्कर्ष पर इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया। जब कोई देश या राष्ट्र या समाज विकास करता है तो यह परिवर्तन अचानक नहीं होता, बल्कि यह परिवर्तन विभिन्न अवस्थाओं से गुजरने के बाद होता है। इन्हीं अवस्थाओं को नोटेस्टिन ने जनांकिकीय संक्रमण की अवस्था कहा है। नोटेस्टिन के अनुसार जनांकिकीय संक्रमण की पांच अवस्थाएं हैं। जनांकिकीय संक्रमण की प्रथम अवस्था की प्रमुख विशेषता है उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर। इस अवस्था में जनसंख्या वृद्धि धीमी गति से होती है, क्योंकि इस अवस्था में जन्म दर और मृत्यु दर दोनों उच्च होता है। लोगों के अशिक्षित और अज्ञानी होने के कारण स्वास्थ्य और चिकित्सा सुविधाएं उपलब्ध नहीं होता। इथोपिया, कंबोडिया, न्यू गिनी जनांकिकीय संक्रमण की प्रथम अवस्था में आते हैं। जनांकिकीय संक्रमण की द्वितीय अवस्था की प्रमुख विशेषता है उच्च जन्म दर और गिरती मृत्यु दर। जनसंख्या वृद्धि की दूसरी अवस्था को विस्फोट या संक्रामक की अवस्था भी कहते हैं।
उच्च जन्म दर एवं घटती मृत्यु दर इस अवस्था की प्रमुख विशेषता है। विश्व के अधिकांश विकासशील देश जनसंख्या संक्रमण की इसी अवस्था में आते हैं, जहां चिकित्सा सुविधाओं के विस्तार से मृत्यु दर में कमी तो आ गई है, लेकिन जन्म दर में कमी अल्प मात्रा में आता है, क्योंकि अब भी परिवार के आकार के संबंध में लोगों के दृष्टिकोण में परिवर्तन नहीं आता है। इसी वजह से जन्म दर ऊंची बनी रहती है। जनांकिकीय संक्रमण की तृतीय अवस्था की प्रमुख विशेषता है कम जन्म दर और न्यून मृत्यु दर। इस अवस्था में जन्म दर कम होती है क्योंकि लोग शिक्षित और जागरूक होते हैं, गर्भ निरोधी उपायों का प्रयोग करते हैं। स्वास्थ्य तथा चिकित्सा सुविधाओं की उपलब्धता के कारण मृत्यु दर भी कम होती है। भारत वर्तमान में इसी अवस्था में आता है। जनांकिकीय संक्रमण की चौथी अवस्था की प्रमुख विशेषता है निम्न जन्म दर और निम्न मृत्यु दर। इस अवस्था में जन्म दर एवं मृत्यु दर दोनों ही लगभग बराबर हो जाते हैं। यह विकसित समाज की विशेषता है। सिंगापुर, हांगकांग, पश्चिम यूरोप के देश, ये सभी जनांकिकीय संक्रमण की चतुर्थ अवस्था में आते हैं। जनांकिकीय संक्रमण की पांचवी अवस्था की प्रमुख विशेषता है जन्म दर मृत्यु दर से कम होना। जनांकिकीय संक्रमण की पांचवी अवस्था को कोलिन क्लार्क ने ऋणात्मक वृद्धि की अवस्था कहा है, क्योंकि इस अवस्था में मृत्यु दर जनसंख्या वृद्धि दर से अधिक हो जाता है। संयुक्त परिवार, विवाह जैसे मूल्यों के पतन के कारण जन्म दर मृत्यु दर से कम रहता है। यह अत्यधिक विकसित और तकनीकी समाज का द्योतक है। स्विट्जरलैंड जनांकिकीय संक्रमण की पांचवी अवस्था में आता है। इस प्रकार हम लोगों ने आज के वीडियो में जनसंख्या का एक महत्वपूर्ण सिद्धांत जनांकिकीय संक्रमण का सिद्धांत को देखा और समझने का प्रयास किया। आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएं। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।